प्रभात बच्चों आ, मैं पंकज मिश्रा आपको वाक्य विचार के संदर्भ में आज चर्चा करूँगा कि वाक्य के वाक्य के संदर्भ में आप जानते ही हैं, आप पुस्तकों में पढ़ रहे हैं, जो जिस रूप में एक खंड पढ़ते हैं, एक अवतरण पढ़ते हैं, कोई उपन्यास पढ़ते हैं, कोई कथा पढ़ते हैं, वो सब वाक्य के ही अंतर्गत आता है। जब तक वाक्य नहीं होंगे, हमारा साहित्य हो ही नहीं सकता है। अगर हम प्रारंभ से चलें, वाक्य का परिचय जानें, उसकी परिभाषा जानें तो हम देखते हैं कि हमारे मन की बात दूसरों तक पहुंचानी होती है, यानी हमको कम्युनिकेशन करना पड़ता है, हमको संप्रेषण करना पड़ता है, किसी से व्यवहार करना होता है तो हम वाक्य का सहारा लेते हैं। जब और वाक्य क्या है, सार्थक शब्द समूह होता है, सार्थक शब्द समूह से बनता है। हर शब्द का अपना अलग अर्थ होता है। वाक्य में आए सभी शब्द या घटक परस्पर मिलकर एक संदेश या विचार देते हैं, कुछ संप्रेषित करते हैं। एक कॉम्पैक्ट डेफिनेशन क्या बनी, एक आ, इसकी एक मूलभूत परिभाषा क्या बनी कि शब्दों का सार्थक समूह वाक्य कहलाता है। आपको ये ध्यान में रखना है कि जहाँ सार्थक शब्द समूह होगा वही समूह वाक्य कहलाएगा। इसके बाद में नेक्स्ट है कि अर्थ की दृष्टि से वाक्यों को बच्चों दो तरीके से हम विभाजित करके पूरे वाक्य को समझ सकते हैं। इसके विभाजन में नम, एक है रचना के आधार पर और एक है अर्थ के आधार पर। तो सबसे पहले मैं अर्थ के आधार पर बात करता हूं, क्योंकि आपसे के लिए सर्वाधिक महत्वपूर्ण अर्थ की दृष्टि से वाक्यों को जानना है। तो पहला है विधानवाचक वाक्य, दूसरा है नकारात्मक या निषेधवाचक वाक्य, यानी जिसका नहीं में उत्तर आता है, प्रश्नवाचक वाक्य, फिर विस्मयादि बोधक या उद्गारवाचक, उद्गार मतलब मन के भाव, या जिन्हें देख करके आपके मन में विस्मय का भाव आए ऐसे वाक्य, आज्ञावाचक वाक्य जिनमें कोई आदेश दिया जा रहा है, आज्ञा दी जा रही है, इच्छावाचक वाक्य जिनमें आपके मन की इच्छा को संकेत किया जा रहा है, संकेतवाचक वाक्य स्वयं संकेत दे रहा है यानी किसी चीज़ के ओर इशारा कर रहा है, संदेहवाचक वाक्य जहाँ पर हमारे मन में वाक्य को पढ़कर किसी प्रकार का संदेहात्मक विचार विकसित हो। इसके उपरांत अब हम सबसे पहले विधानवाचक वाक्य की ओर बढ़ते हैं कि जिन वाक्यों में कथन का प्रयोजन कुछ सूचना देना होता है, कोई इंफॉर्मेशन, किसी प्रकार की सूचना निहित होती है, उन्हें विधानवाचक वाक्य कहते हैं। देखिए, जैसे मैं कल घर जाऊंगा, एक सूचना है, सूचनात्मक वाक्य है। खाना बन गया है, ये भी एक सूचना है। माने आपको रसोई से आवाज़ दी, आओ बच्चों सब लोग बैठो और खाना खाओ, खाना रेडी है, खाना तैयार है। तो ये कैसा वाक्य हुआ? विधानवाचक वाक्य हुआ। वो कल खेल रहा था, सूचना है, आज नहीं खेल रहा है लेकिन कल खेल रहा था, ये सूचना दे दी। कल वो क्या कर रहा था, मन में प्रश्न आ सकता है, तो वो खेल रहा था। कल त्योहार है, ये भी एक सूचना है कि भाई कल दीपावली है, कल होली है, कल ईद है, कोई भी फेस्टिवल हो सकता है, तो उसकी सूचना है। इसके उपरांत है नकारात्मक या निषेध, मैंने पहले ही बताया था, जहाँ पे मनाही हो किसी बात की, उसे जिन वाक्यों में कार्य का निषेध हो उन्हें नकारात्मक वाक्य कहते हैं। जैसे मैं आज खेल नहीं रहा हूँ, मेरा मन नहीं है, मैं नहीं खेलना चाहता हूँ, निषेधात्मक वाक्य। मैं कल टीवी नहीं देखूंगा, सब लोग देखेंगे, मेरा मन नहीं है, निषेध है, मैं नहीं चाहता। छात्र गृहकार्य नहीं करते हैं, टीचर कहता है कि बच्चे या माता-पिता कहते हैं बच्चे गृहकार्य नहीं करते हैं, निषेध वाली वाक्य। छात्र वो सभी, वो सभी तक नहीं लौटा, वो सभी समय पे नहीं लौटे मान लीजिए, तो क्या है कि जो ड्यू टाइम है उस पर अगर हम नहीं लौटे तो कहा जाएगा वो समय पे नहीं लौटे या वो, वो सभी नहीं लौटे, मतलब वो हो सकता है कुछ लोग लौट आए हों और कुछ ना लौटे हों। कुछ ये वाक्य क्या कह रहा है बच्चों कि कुछ लौट आए, सभी नहीं लौटे, सभी नहीं लौटे मतलब कुछ लौट आए कुछ नहीं लौटे। नेक्स्ट है प्रश्नवाचक वाक्य। जिन वाक्यों के द्वारा प्रश्न किया जाता है, जैसे मैंने कहा आप क्या कर रहे हैं, आप क्या खा रहे हैं, वो प्रश्नवाची, उन्हें प्रश्नवाचक वाक्य कहते हैं। इस वाक्य के मूल में जिज्ञासा रहती है, एक क्यूरियोसिटी रहती है कि हम क्यूरियस होते हैं, हमारे मन में होता है कि क्या है, क्यों है, कैसे है, ये भाव प्रश्नवाचक वाक्य में होता है। किसके, अब इसके जे ये शब्द जहाँ जहाँ आपको मिलेंगे वहाँ समझिए प्रश्न, प्रश्न है कोई निहित, किसके, कौन, कहाँ, कब, क्यों, कैसे आदि शब्द। क्या हुआ है, कौन आया है, कब आया है, कहाँ से आया है, कैसे आया है, क्यों आया है, ये सारे प्रश्न हैं, इनमें जिज्ञासा है। जब जिज्ञासा का भाव है तो ये कैसा होगा वाक्य, प्रश्नवाचक वाक्य होगा। नेक्स्ट है विस्मयादि बोधक या उद्गारवाचक। विस्मय है और विस्मय, जिन वाक्यों में वक्ता अपने विचारों या भावों को व्यक्त करने के लिए अचानक बोल उठता है, अचानक बोल उठता है या उद्गार व्यक्त करता है, उसको क्या कहेंगे हम, विस्मय बोधक वाक्य या विस्मयादि बोधक। आहा, एकदम मन से भाव आया, कितना सुंदर उपवन है, मैंने पहले नहीं देखा, तभी मेरे मन से विस्मय आया, मेरे मन के उद्गार व्यक्त हुए, ओहो कितना रमणीय दृश्य है, बहुत सुंदर दृश्य है, छी छी कितना गंदा है, कहीं गंदगी देखी आपने, आपके अंदर विस्मय हो गया, ऐसी गंदगी तो मैंने कहीं नहीं देखी, ऐसा तो मैंने कहीं पहले नहीं देखा, आपके उद्गार व्यक्त हो गए। हाय कितनी गर्मी है, ओफो सही नहीं जा रही है, बहुत ज़्यादा गर्म है वातावरण। नेक्स्ट है आज्ञावाचक है विधिवाचक। जिन वाक्यों में बोलने वाला सुनने वाले से ये अपेक्षा करता है कि वो तत्काल या आगामी कल में कुछ करे, इन वाक्यों को आज्ञावाचक या विधिवाचक वाक्य कहते हैं। जैसे अब बैठकर खाना खाओ, कृपया मुझे एक गिलास पानी दीजिए, आप विद्यालय चले जाइए, कठोर बनो परंतु दयालु रहो। बहुत अच्छी बात है, इसमें आज्ञा है, आ, कठोर बनने को भी कह रहा है और दयालु बने रहने को भी कह रहा है। आप जा सकते हैं, आज्ञा का भाव है। नेक्स्ट है इच्छावाचक, आपके मन की भावनाएँ, इच्छा, कामना, शुभकामना, आशीर्वाद, सुझाव व्यक्त किए जाते हैं, उन्हें इच्छावाचक वाक्य कहते हैं, उन्हें इच्छावाचक वाक्य कहते हैं। आपकी यात्रा मंगलमय हो, आओ कुछ खा लें, प्रभु आपकी इच्छा पूरी करे। ठीक है, इस तरीके के वाक्य। नेक्स्ट है संकेतवाचक वाक्य। जिन वाक्यों में संकेत या अपेक्षा प्रकट होती है उन्हें संकेतवाचक वाक्य कहते हैं। यदि तुम परिश्रम करो तो अवश्य कक्षा में प्रथम आ सकते हो। ये संकेत है। टीचर हमेशा कहता है कि आप अगर मेहनत करेंगे, आप ऐसा करेंगे तो आप सफल होंगे। अगर वो खेलता है तो मैं अवश्य खेलूंगा। वर्षा हो तो खेती हो, किसान कहता है, बेचारा इंतजार कर रहा है, लेकिन संकेत क्या देता है कि खेती तो तभी हो सकेगी जब वर्षा होगी। नौकरी मिले तो घर का खर्च चलेगा। ठीक है, इसके बाद में है संदेहवाचक वाक्य। जिन वाक्यों में संदेह या शंका व्यक्त हो, डाउटफुल जो होते हैं सेंटेंसेस, उन्हें संदेहवाचक वाक्य कहते हैं। जैसे शायद कल गाड़ी चलेगी, कंफर्म नहीं है, लॉकडाउन चल रहा है, गाड़ी चलेगी या नहीं चलेगी ये किस पे निर्भर है, प्रशासन पे निर्भर है। लेकिन हमारे मन में संदेह है कि हम यात्रा के लिए प्लान बनाएं या नहीं बनाएं, उनका आज पटना पहुंचना कठिन है, संदेह है कि समय पे पटना पहुंच पाएंगे या नहीं, मित्र प्रतीक्षा कर रहा होगा। ठीक है, इस तरीके से अर्थ के आधार पर हमने आपको बताए। फिर से देख लीजिए, ये रिवीजन या पुनरावृत्ति के तौर पर विधानवाचक वाक्य, नकार विधानवाचक नकारात्मक वाक्य, फिर प्रश्नवाची वाक्य, विस्मयादि बोधक वाक्य, आज्ञावाचक वाक्य, इच्छावाचक वाक्य, संकेतवाचक वाक्य और अंतिम संदेहवाचक वाक्य। आप गृह कार्य के रूप में करेंगे, अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद लिखेंगे, परिभाषा लिखेंगे, उदाहरण लिखेंगे और इन्हें स्पष्ट करेंगे। धन्यवाद। यदि कोई समस्या है तो आप बताने का कष्ट करें।